ऐसा एक बिजनेस मॉडल जिसके अंदर ना कोई प्रोडक्ट को बनाना है, ना कोई प्रोडक्ट को इन्वेंट्री में रखना है, ना कोई मैन्युफैक्चरिंग, ना कोई एम्प्लॉय को सैलरी देनी होगी। यानी Indian brand equity foundation IBEF का एनालिसिस कहता है ऐसा बिजनेस मॉडल आज के टाइम पे पूरे भारतवर्ष के अंदर 74.8 बिलियन इसका मार्केट साइज बन चुका है और आने वाले दिनों में 2030 तक 350 बिलियन डॉलर में पहुंचने का उम्मीद है। यानी मार्केट में स्कोप बहुत बड़ा है ऐसे बिजनेस में एंट्री करने के लिए और एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट के साथ आप इस बिजनेस को अकेले भी शुरुआत कर सकते हैं। तो ऐसा बिजनेस मॉडल है dropshipping business, जो कि लॉन्ग टर्म चलने वाला बिजनेस मॉडल है। अगर आप थोड़ी समझदारी के साथ और सही जानकारी लेके इस बिजनेस को शुरुआत करेंगे तो आप भी अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। परंतु आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा dropshipping business को आप कैसे चालू कर सकते हैं, जैसे कि dropshipping क्या है, dropshipping कैसे काम करता है, dropshipping business के अंदर आपको कौन सा रजिस्ट्रेशन करना होगा, कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, आप मार्केटिंग और ब्रांडिंग कैसे करें। इसके अलावा dropshipping business के अंदर कुछ एडवांटेज और कुछ डिसएडवांटेज, यानी कुछ फायदे और कुछ नुकसान के बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा देखिए, ऑलरेडी अगर आप इस बिजनेस के अंदर है तो मैं आपको dropshipping business का एक सक्सेसफुल फार्मूला बताऊंगा, जो कि वीडियो के अंत में। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए मेरे साथ। नमस्कार, मैं Bijaykumar business consultant, Sikhle business में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पर क्लिक कर दीजिए, ताकि किसी भी प्रकार का बिजनेस अगर आप शुरुआत करना चाहते हैं तो उसका वीडियो आप तक जरूर पहुंच जाएगी। अब देखिए, हम सबसे पहले देखते हैं dropshipping क्या है। देखिए, इसको बहुत आसान तरीके से हम समझते हैं। dropshipping के अंदर नॉर्मली तीन लोगों का मेन रोल होता है। एक होता है आप खुद, दूसरा होता है आपका कस्टमर, तीसरा होता है आपका सप्लायर। यानी कस्टमर को चाहिए क्या? प्रोडक्ट। प्रोडक्ट किसके पास है? सप्लायर के पास है। और ये सप्लायर होलसेलर, रिटेलर या फिर दुकानदार भी हो सकते हैं। अब कस्टमर को जो प्रोडक्ट चाहिए उन्होंने ऑर्डर आपको दिया और आप उस ऑर्डर का डिटेल सप्लायर को भेज दिया। अब सप्लायर प्रोडक्ट को अच्छी तरीके से पैक करके कस्टमर के पास पहुंचा देता है। ये जो प्रोसेस है इसको कहते हैं dropshipping. अब देखिए, इसको थोड़ा और डीपली हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको एक ऑनलाइन स्टोर खोलना होगा, यानी खुद का एक ऑनलाइन वेबसाइट बनाना होगा और उस वेबसाइट के ऊपर जो भी प्रोडक्ट आप बेचना चाहते हैं उसे लिस्टिंग करना होगा। यानी बहुत सारे सप्लायर को कांटेक्ट करना होगा और उनसे सारे प्रोडक्ट का फोटो लेके अपने वेबसाइट के ऊपर पोस्ट करना होगा। अब देखिए, सप्लायर जब आपको किसी भी प्रोडक्ट का फोटो भेजेंगे तो उसके साथ वो प्राइस भी भेजेंगे। सपोज मान के चलिए कोई सप्लायर है जो कि आपको एक टी शर्ट का फोटो भेजा और उसके साथ आपको प्राइस भी भेज दिया, मान के चलिए टू हंड्रेड रुपीज़। अब आपने उसके ऊपर आपका मार्केटिंग कॉस्ट को ऐड करके थ्री हंड्रेड रुपीज़ पे अपने वेबसाइट के ऊपर पोस्ट कर दिया। यानी ना तो आप कोई प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, ना आपको कोई वेयरहाउस की ज़रूरत है, ना कोई गोडाउन की ज़रूरत है, ना आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, ना आप उस प्रोडक्ट का मालिक है। आप सिर्फ एंड सिर्फ सप्लायर से उस प्रोडक्ट का फोटो लेके अपने वेबसाइट के ऊपर पोस्ट कर दिया। अब देखिए, कोई कस्टमर है और उनको टी शर्ट की ज़रूरत है और वो अपने मोबाइल के अंदर टी शर्ट को ढूंढ रहे हैं, तो ऐसे में आपका वेबसाइट उनको दिख गया और जो टी शर्ट आपने पोस्ट किया था वो टी शर्ट उनको पसंद आ गया और उन्होंने ऑर्डर भी कर दिया। और ऐसे में आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और जैसे ही आपको नोटिफिकेशन मिला आप तुरंत देख के उस ऑर्डर डिटेल को आप सप्लायर के पास भेज देते हैं और सप्लायर वो टी शर्ट को बढ़िया से पैक करके कस्टमर के पास पहुंचा देता है। अब देखिए कस्टमर का लगेगा कि आपने टी शर्ट का डिलीवर किया और कस्टमर बहुत खुश हो जाते हैं, क्योंकि सेम टी शर्ट कस्टमर को दुकानदार के पास 500 में मिल रहा था। यानी मैन्युफैक्चरर से होलसेलर, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर, रिटेलर सबका मार्जिन को ध्यान में रखते हुए एक 200 का टी शर्ट कस्टमर तक पहुंचते पहुंचते 500 रुपया हो जाता है। परंतु जब आपका ऑनलाइन स्टोर से वो 300 पे खरीदते हैं तो जाहिर सी बात है वो खुश हो जाएंगे। अब देखिए कस्टमर ऑर्डर किसको दिया, आपको दिया, यानी पैसा आपके अकाउंट में आया। अब आपने अपने डील के अनुसार सप्लायर को 200 रुपीज़ दे दिया और बाकी 100 रुपीज़ अपने पास रख लिया, यानी सारे खुश, कस्टमर भी खुश, आप भी खुश और आपका सप्लायर भी खुश। अब देखिए किसी भी सप्लायर को चुनने से पहले आपको कुछ खास बातों का ध्यान रखना होगा। सबसे पहले सप्लायर का जो प्रोडक्ट है उसका क्वालिटी को चेक करना होगा। इसके अलावा उनका प्रोडक्ट क्वालिटी के साथ साथ मार्केट के अंदर उनका इमेज कैसा है ये भी चेक करना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा देखिए आपको किसी एक सप्लायर के ऊपर डिपेंड नहीं रहते हुए आपको बहुत सारे सप्लायर के साथ कॉन्टैक्ट बनाना होगा, जिससे आप उनके बीच का जो प्राइस है उससे भी आप कंपैरिजन कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए किसी भी सप्लायर का रिटर्न पॉलिसी बहुत आसान होना चाहिए। कभी-कभार ऐसा होता है कि कस्टमर को प्रोडक्ट पसंद नहीं आता है तो वो रिटर्न करना चाहते हैं, तो ऐसे में आपका जो सप्लायर है उनका रिटर्न पॉलिसी बहुत आसान होना चाहिए ताकि आपको या फिर आपका कस्टमर को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। अब देखिए Dropshipping Business को चालू करने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। देखिए सबसे पहले ज़रूरत होगी लैपटॉप और मोबाइल, और उसके अंदर इंटरनेट होना चाहिए। इसके अलावा आपका खुद का एक ऑनलाइन स्टोर यानी ऑनलाइन वेबसाइट होना चाहिए और उसे डे टू डे डेवलप करने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को लाने के लिए आपको एक वेब सर्विस प्रोवाइडर की ज़रूरत होगी। इसके अलावा देखिए वेबसाइट को बनाने के लिए आपको कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा और आपको कुछ टाइम भी देना होगा। इसके अलावा डिजिटल मार्केटिंग स्किल होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि Dropshipping Business का जो सक्सेस और फेलियर ये डिपेंड करता है आपका मार्केटिंग, जो कि मैं आगे आपको बताऊंगा। परंतु अगर आपके अंदर डिजिटल मार्केटिंग स्किल नहीं है, बहुत मुश्किल होगा इस बिजनेस के अंदर सर्वाइव करना। अगर आपके अंदर डिजिटल मार्केटिंग स्किल को आप डेवलप करते हैं तो फिर Dropshipping Business के अंदर आप ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को ला पाएंगे अपने वेबसाइट के ऊपर, तो फिर आपको सेल करना भी आसान हो जाएगा। अब देखिए Dropshipping Business का अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप सोल प्रोपाइटरशिप कर सकते हैं या फिर एलएलपी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या फिर आप ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। देखिए ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इस फील्ड के अंदर ब्रांड नहीं बनाएंगे तो फिर आपको सर्वाइव करना भी मुश्किल हो जाएगा। और ब्रांड बनाने के लिए ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन अगर आप कर लेते हैं तो आपको आसान हो जाएगा एक ब्रांड क्रिएट करने के लिए। अब देखिए Dropshipping Business के अंदर कुछ एडवांटेज को हम देखते हैं। देखिए सबसे पहले आप लो इन्वेस्टमेंट के साथ इस बिजनेस को शुरुआत कर सकते हैं और लोकेशन वाइज पूरे भारतवर्ष के अंदर कहीं से भी इस बिजनेस को चालू कर सकते हैं। इसके अलावा अपने कस्टमर के लिए आप जितना चाहे उतना प्रोडक्ट इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। मान के चलिए आपने एक टी शर्ट का फोटो डाला और कस्टमर को पसंद नहीं आ रहा है, आप उस टी शर्ट का फ़ोटो को हटा के दूसरा टी शर्ट का फ़ोटो आप डाल सकते हैं, यानी वाइड सिलेक्शन प्रोडक्ट आप दे सकते हैं जिससे कस्टमर को जितना चाहे उतना वो सर्च करके खरीद सकते हैं। इसके अलावा देखिए, अगर आप खुद का वेबसाइट के ऊपर काम कर रहे हैं, खुद का वेबसाइट के ऊपर आपका कंट्रोल होगा और इससे ना तो आप कोई थर्ड पार्टी के ऊपर डिपेंडेंट होंगे और एक दिन ना एक दिन आपका जो वेबसाइट है उसको एक नया पहचान मिलेगा और धीरे-धीरे ये ब्रांड बनने लगेगा। इसके अलावा देखिए, ना कोई आपको warehouse, inventory, packing, shipping, manufacturing, employee को सैलरी, किसी प्रकार का झंझट नहीं है, कोई बड़ा रिस्क नहीं है इस बिजनेस को चालू करने के लिए। आपको सिर्फ एंड सिर्फ खुद का एक ऑनलाइन वेबसाइट बनाना होगा और किसी होलसेलर, रिटेलर या फिर मैन्युफैक्चरर से डील करना होगा और उनसे बनाया गया प्रोडक्ट को बिना खरीदे उनसे प्रोडक्ट का फोटो लेके अपने वेबसाइट के ऊपर पोस्ट करना होता है और पोस्ट करने के बाद अपने वेबसाइट को मार्केटिंग करा के ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को ला के प्रोडक्ट को बेचना होता है और इसमें आप अपना प्रॉफिट कर रख के बाकी डील के अनुसार अपने सप्लायर को देना होता है। अब देखिए, Dropshipping Business के अंदर सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है ब्रांडिंग, क्योंकि आज के टाइम पे कोई भी व्यक्ति अगर ऑनलाइन पे जाके वो कोई भी प्रोडक्ट खरीद रहा है तो इतना जल्दी ट्रस्ट नहीं करता है कोई भी नॉन ब्रांडिंग को। इसीलिए आपका जो वेबसाइट है वो ब्रांड होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आपका जो वेबसाइट है उसको एक लुक देना, उसको एक डिज़ाइन देना, एक अट्रैक्टिव बनाना, ये इतना आसान काम नहीं है। और अगर आपका वेबसाइट ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं होगा तो फिर इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को लाना बहुत मुश्किल होगा। अब देखिए, Dropshipping Business के अंदर आपका और आपका सप्लायर का क्या रोल होता है। देखिए, आपका रोल होता है एक खुद का एक ऑनलाइन स्टोर यानी ऑनलाइन वेबसाइट बनाना होता है और उसके ऊपर अच्छे अच्छे सप्लायर को ढूंढ के उनसे प्रोडक्ट का फोटो लेके पोस्ट करना होता है, यानी लिस्टिंग करना होता है। इसके अलावा आप डिजिटल मार्केटिंग करके ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को लाना और उनको सेल करना। आपका जो सप्लायर है उनका काम होता है प्रोडक्ट को बनाना यानी मैन्युफैक्चरिंग करना, वेयर हाउस, गोडाउन, एम्प्लॉय को सैलरी देना और इसके अलावा देखिए जो कस्टमर होते हैं उनके पास जो शिपिंग करना यानी उनको प्रोडक्ट डिलीवर करना, ये भी आपका सप्लायर का काम होता है। अब देखिए, Dropshipping Business के अंदर मार्केटिंग सबसे बड़ा रोल प्ले करता है, यानी जितना अच्छा आप मार्केटिंग करेंगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आप अपना वेबसाइट के ऊपर ला पाएंगे। इसके लिए आपको डिजिटल मार्केटिंग का स्किल होना बहुत ज़रूरी है, जिससे आप अपने टारगेटिंग कस्टमर तक पहुंच सकते हैं, जैसे फेसबुक ऐड, इंस्टाग्राम ऐड या फिर गूगल ऐड करके आप अपने एक्चुअल कस्टमर तक पहुंच पाएंगे। अब देखिए, इसमें सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है कोका, कॉस्ट ऑफ कस्टमर एक्विजिशन, यानी एक कस्टमर को एक्वायर करने के लिए आप कितना पैसा स्पेंड कर रहे हैं। जैसे कि टी शर्ट का प्राइस आपने सप्लायर से लिया टू हंड्रेड रुपीज़ और उसमें आपने हंड्रेड रुपीज़ ऐड करके पोस्ट कर दिया। अब मान के चलिए आपका जो मार्केटिंग कॉस्ट है वो हंड्रेड के ऊपर चला जाता है तो फिर आपको लॉस हो जाएगा। अगर मार्केटिंग कॉस्ट हंड्रेड के नीचे रहता है तो आपको प्रॉफिट होगा। यानी हंड्रेड के नीचे अगर एक नहीं दो नहीं, अगर आप दस कस्टमर ला दिए और दस का दस कस्टमर आपका प्रोडक्ट को खरीद लेता है तो फिर आपको बहुत ज़्यादा मुनाफा होगा। यानी ये जो सारा का सारा खेल है Dropshipping Business के अंदर, ये मार्केटिंग का ही खेल है।
जितना अच्छा आप मार्केटिंग कर पाएंगे उतना ज़्यादा आप मुनाफा कमा पाएंगे। और इसके लिए आपका डिजिटल मार्केटिंग स्किल होना बहुत ज़रूरी है, ताकि आप कम खर्चे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को ला पाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमा पाएंगे। अब देखिए Dropshipping business के अंदर सक्सेसफुल टिप्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए Dropshipping business के अंदर अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं तो फिर आपको एक ब्रांड बनना होगा। विथआउट ब्रांड किसी भी प्रोडक्ट को बेचना आज के टाइम पे बहुत मुश्किल होता है। इसीलिए शुरुआती में आप एक काम करिए, रीसेलिंग में चले जाइए, यानी आप फेसबुक में एक पेज बना लीजिए और व्हाट्सएप का भी इस्तेमाल करिए। व्हाट्सएप में जो कैटलॉग होता है वहाँ पे बहुत सारे प्रोडक्ट का फ़ोटो रख लीजिए। इसके अलावा आप इंस्टाग्राम को भी इस्तेमाल करिए। ये तीनों प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करके बहुत सारे आप फॉलोअर्स को इकट्ठा करिए, आप एक कस्टमर का बेस बना लीजिए। जब आपको लगेगा कि आपका एक बहुत बड़ा कस्टमर बेस बन गया, फिर आप रीसेलिंग से धीरे-धीरे आप Dropshipping business में आइए, ताकि आपको आसान होगा इस बिज़नेस के अंदर काम करना। वरना बहुत मुश्किल होता है Dropshipping business के अंदर मार्केटिंग करके बिजनेस को आगे बढ़ाना, क्योंकि सारा का सारा खेल होता है मार्केटिंग का। ये तो था एक सक्सेसफुल टिप्स। अगर आप इसी प्रकार और भी सक्सेसफुल टिप्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आपको मुझे कॉल करना होगा, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ये तो था ओवरऑल Dropshipping business को आप कैसे चालू करें। अगर इसी प्रकार और भी business idea के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और हाँ, आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर जरूर करें। तब तक के लिए मैं विजय कुमार आप सभी लोगों को हृदय की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद।